Hey guys, welcome to शिक्षाNiti। आप सभी का हार्दिक स्वागत है इस प्लेटफॉर्म पे। तो आज हम डिस्कस करेंगे Delhi police constable online exam paper जो आपका 7 दिसंबर 2017 को Shift 3 में हुआ था। तो इससे पहले हम लोग ऑलरेडी 6 दिसंबर और 5 दिसंबर के पेपर शेयर कर चुके हैं। अगर अभी तक अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो अगर आपने उसका सोल्यूशन देखना है तो प्लेलिस्ट में जाके delhi police constable के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पे वो पेपर्स पड़े हैं, तो वहाँ जाके आप देख सकते हैं। तो आज डिस्कस करते हैं 7 दिसंबर 2017 का Shift 3 का पेपर, देखते हैं किस टाइप के क्वेश्चंस आए थे। तो सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो वो एनालॉजी से था फर्स्ट क्वेश्चन, और ये क्या था आपका वर्ड बेस था। तो है ना, एनालॉजी में क्या होता है, ये दो कॉलम है, तो आपने लेफ्ट का रिलेशन देखना है राइट वाले के साथ। तो पहले लेफ्ट में दो वर्ड्स लिखे हुए हैं, तो क्या लिखा हुआ, घर लिखा हुआ और क्या लिखा हुआ, ईट। तो आपको पता है जो हाउस होता है वो किसके बने होते हैं, ब्रिक्स के बने होते हैं। तो बुक्स किसकी बनी होती है, बुक बनी होती है आपकी कागज़ की या कह लें आपकी पेपर की बनी होती है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या हो जाएगा सही। देखते हैं सेकंड क्वेश्चन हमारे पास। तो ये भी आपका एनालॉजी से था, लेकिन ये आपका क्या था, लेटर बेस। तो जब भी लेटर बेस आता है हमारे पास, तो देखिए दो कॉलम है हमारे पास, तो लेफ्ट वाले का रिलेशन आपने वही राइट वाले में लगाना है। तो जो भी लेटर बेस आएगा तो पहले प्लेस वैल्यू का यूज़ ज़रूर होता है। तो पहले हम इसकी प्लेस वैल्यू लिख लेते हैं। एच की कितनी होती है आपकी 8, ई की कितनी होती है आपकी 5, ए की 1, एल की 12 और एस की कितनी होती है आपकी 19। इसको कोड किस में करा हुआ है आपका 14, 12, 7, 19 और 25 में। तो सबसे पहले पैटर्न लगाते हैं सामने सामने का, देखते हैं क्या लॉजिक निकलता है। तो अगर 8 को 14 बनाना है तो प्लस 6 ही करना पड़ेगा, 5 को 12 बनाना है तो प्लस 7 करना पड़ेगा, फिर से 1 को 7 बनाना है प्लस 6, इसको करना है 12 को 19 तो प्लस 7 और 19 को 25 बनाना है तो प्लस 6 है ना। तो अगर आप देख पा रहे हैं 6 7 6 7, तो अल्टरनेट प्लस 6 और प्लस 7 आपने करना है। और पैटर्न किसका आमने सामने का है, तो लगाना किसमें आपने एफ आर ई ए के में लगाना है हमारे पास। तो सबसे पहले एफ की प्लेस वैल्यू कितनी होती है 6 है ना। तो सबसे पहले पैटर्न सामने का था और 6 में सबसे पहले क्या ऐड करेंगे हम लोग, 6 करेंगे। तो 6 प्लस 6 कितना हो जाएगा 12। 12 की प्लेस पे कौन आता है, एल। इतना आपको पता चल गया हमारा जो आंसर स्टार्ट होना है एल से होना है। जरा ऑप्शंस पे नजर मारी तो एक ही ऑप्शन है जो एल से स्टार्ट हो रहा है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड क्या हो जाएगा इसका सही। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास। तो थर्ड जो क्वेश्चन था आपका एनालॉजी से था फिर से है ना, और ये नंबर बेस्ड था आपकी बार। तो देखिए दो कॉलम है, तो यहाँ पे इन नंबर्स का लॉजिक देखना है, वही लॉजिक आपने यहाँ पे राइट साइड लगाना है। तो पहले देखिए 49 और 98 को साफ दिख रहा है, 49 का डबल ही कितना होता है आपका 98 होता है। तो इसका मतलब 33 का डबल कितना होता है आपका 66 होता है। ऑप्शन नंबर फोर्थ क्या हो जाएगा इसका सही। सिंपल लॉजिक था हमारे पास। देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन हमारे पास। फोर्थ क्वेश्चन था ऑड वन आउट से, और ये क्या था आपका वर्ड बेस्ड था ना। तो ऑड वन आउट का मतलब क्या होता है, चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, इनमें से एक ऑड होगा वो आपको फाइंड आउट करना। तो जरा वर्ड्स को पढ़िए, क्या लिखा हुआ है, येलो, रेड, ब्लू और क्या लिखा हुआ है रेनबो। तो जैसे ही रेनबो पढ़ा तो रेनबो में ये सारे कलर्स होते ही हैं हमारे पास, तो इसका मतलब रेनबो ही क्या होगा आपका ऑड वन आउट। देखते हैं फिफ्थ क्वेश्चन क्या हमारे पास। तो फिफ्थ क्वेश्चन भी आपका ऑड वन आउट है, लेकिन ये आपका क्या आपकी बार लेटर बेस है। तो लेटर बेस मैंने जब भी बताया आएगा तो आपकी प्लेस वैल्यू का यूज़ जरूर होगा। तो फर्स्ट ऑप्शन में देखते हैं हमारे पास प्लेस वैल्यू लिखते हैं सबसे पहले क्या है, तो एफ की कितनी होती है आपकी 6, के की होती है आपकी 11, पी की होती है 16 और यू की कितनी होती है 21। जरा आप लॉजिक देखिए, अगर 6 को 11 बनाना है तो प्लस 5 करना पड़ेगा, 11 को 16 बनाना है तो प्लस 5 करना पड़ेगा और 16 को 21 बनाना है तो प्लस 5 करना पड़ेगा।
अब सेकंड में देखते हैं क्या लॉजिक निकलता है। सी की तीन है, एच की एट है, एम की तेरह और आर की कितनी आपकी अट्ठारह होती है। तो जरा देखिए ना, अगर तीन को आठ बनाना तो प्लस पाँच करना पड़ेगा, आठ को तेरह बनाना तो प्लस पाँच करना पड़ेगा, तेरह को अट्ठारह बनाना तो प्लस पाँच ही करना पड़ेगा। अब फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन में लॉजिक क्या आ रहा है सेम, इसका मतलब आगे जो भी ऑप्शन है वो अगर इस लॉजिक को फॉलो नहीं करेंगे तो वही ऑप्शन क्या कहलाएगा आपका ऑड वन आउट। तो देखते हैं थर्ड ऑप्शन का लॉजिक क्या निकलता है। एल की ट्वेल्व है, क्यू की सेवनटीन है, है ना, वी की ट्वेंटी टू और बी की कितनी होती है टू, है ना। तो पहले बारह को सत्रह बनाना है तो प्लस पाँच करना पड़ेगा, सत्रह को बाईस बनाना है तो प्लस पाँच करना पड़ेगा, और सत्रह बाईस को अगर दो बनाना है तो आप पीछे नहीं जाएंगे। अब मैंने बताया अगर जब भी छब्बीस के बाद अगर हम देखें तो सत्ताईस का मतलब फिर से क्या हो जाता है ए, सत्ताईस का मतलब हो जाता है वन, अट्ठाईस का मतलब हो जाता है टू, है ना। तो अट्ठाईस में से छब्बीस जाएंगे तभी टू आएगा। तो इसका मतलब इस बाईस को बनाना आपने अट्ठाईस बनाना है, तो कितना ऐड करना पड़ेगा, छः करेंगे तब अट्ठाईस बनेगा। तो ये आ गया अब डिफरेंस, है ना। लॉजिक के अकॉर्डिंग तो प्लस फाइव होना चाहिए था, यहाँ हो रहा है प्लस सिक्स, तो इसका मतलब थर्ड ऑप्शन क्या आपका ऑड वन आउट। देखते हैं सिक्स क्वेश्चन क्या हमारे पास, तो ये भी ऑड वन आउट से था, ये आपका नंबर बेस है। तो जरा देखिए ना, सिक्सटी फाइव लिखा हुआ और सेवेंटी एट लिखा हुआ, तो आसपास हैं। तो डिफरेंस देखिए, अगर पैंसठ को अठहत्तर बनाना है तो प्लस कितना करना पड़ेगा आपको तेरह, ग्यारह को चौबीस बनाना है तो प्लस तेरह ही करना पड़ेगा। तो अब आपको पता चल गया है ना, दो ऑप्शंस के लॉजिक प्लस तेरह, जो इसको जो प्लस तेरह को फॉलो नहीं करेगा वही ऑड वन आउट होगा। तो उन्नीस को कितना बनाना आपने चौंतीस, अब यहाँ नौ है यहाँ चार है तो प्लस पाँच, एक तरह से प्लस पंद्रह करना पड़ेगा। तो इसका मतलब यही क्या ऑड वन आउट है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है। तो सेवन्थ क्वेश्चन आपका ऑड वन आउट है और ये भी आपका नंबर बेस है। तो यहाँ लिखा हुआ है तेरह और यहाँ लिखा हुआ है एक सौ है ना इकहत्तर लिखा हुआ है। तो देखिए ये बहुत डिफरेंस है ना। तो इसका मतलब तेरह का स्क्वायर कितना होता है हमारे पास वन सिक्सटी नाइन होता है, हमें चाहिए वन सेवेंटी वन, तो एक्स्ट्रा कितना ऐड करना है टू है ना। तो लॉजिक क्या बन रहा है, पहले नंबर का स्क्वायर करना है और फिर उसमें कितना ऐड करना है टू करना है। तो इसका मतलब देखिए पहले इलेवन का स्क्वायर कितना होता है वन ट्वेंटी वन, वन ट्वेंटी वन में टू ऐड करेंगे वन ट्वेंटी थ्री सही लिखा हुआ है यहाँ पे। फाइव का स्क्वायर कितना होता है ट्वेंटी फाइव होता है, ट्वेंटी फाइव में टू ऐड करेंगे ट्वेंटी सेवन सही लिखा हुआ है। इसका मतलब बचता ही एक ही ऑप्शन है, यही क्या होगा ऑड वन आउट, उसको चेक करने की आपको जरूरत नहीं है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आना, एट्थ क्वेश्चन क्या हमारे पास। तो ये काउंटिंग द फिगर का है, आपने इसमें नंबर्स ऑफ ट्रायंगल काउंट करने हैं। तो पिक्चर में अगर आपने देखिए टॉप और बॉटम है ना सेम इमेज दिख रही है ना, वाटर इमेज बनी है, तो जो ऊपर होंगे सेम नीचे हो जाएंगे हमारे पास, डबल कर दीजिएगा उसका। तो हम बस ऊपर काउंट कर लेते हैं। देखिए है ना, एक ट्रायंगल आपको ये दिख रहा है, दूसरा आपको ये बड़ा वाला दिख रहा है, तो ऊपर से दो आ रहे हैं तो नीचे से भी दो आएंगे, दो और दो मिलके ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइन्थ क्वेश्चन क्या हमारे पास। तो नाइन्थ क्वेश्चन भी आपका काउंटिंग द फिगर का है, लेकिन आपको इसमें क्या काउंट करना है रेक्टेंगल। तो आप देखिए ना ऊपर है ना एक टॉप दिख रही है एक बॉटम, अब ना कहिएगा कि सेम है, देखिए ना ये लाइन इस साइड है ये इस साइड है, तो ये अलग है, तो अब अलग अलग काउंट ऊपर ज़्यादा कम भी हो सकते हैं, तो अलग अलग काउंट करने ही पड़ेंगे। तो पहले आप टॉप में करिए, देखिए ना कितना आ रहा है आपको, ये पहले एक दिख रहा है हमारे पास और एक ये दिख रहा है हमारे पास, दो हो गए। अब ये दोनों मिलके है ना एक पूरा बना देंगे, तो ऊपर से कितने आ रहे हैं तीन। अब नीचे वाले में देखिए यहाँ पे ये एक दिख रहा है आपको और एक ये आपको दिख रहा है दूसरा, इन दोनों को मिला के एक और बन जाएगा तीन, है ना। तो तीन प्लस तीन छः तो हो गए, लेकिन अगर ये ऊपर वाला और नीचे वाले को जोड़ देते हैं तो ए ए बी सी डी है ना। तो ये एक ये पूरा है ना ए बी सी डी भी बन रहा है हमारे पास, तो एक और एक्स्ट्रा आ रहा है आपका ए बी सी डी, तो इसका मतलब तीन तीन छः और एक कितने हो जाएंगे सात। ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा आपका सही। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है। तो टेंथ क्वेश्चन हमारे पास क्या कह रहा है, ये है ना डाइस का क्वेश्चन है और है ना इसमें ओपन डाइस का क्वेश्चन है। तो आपसे पूछ रहा है एन के अपोजिट क्या होगा हमारे पास। तो है ना इसमें क्या होता है ओपन डाइस में सरफेस अपोजिट कैसे निकलती है, जैसे आपने ए का अपोजिट निकालना है तो एक बॉक्स को स्किप करके जो भी बॉक्स मिलेगा आपका वो उसका क्या हो जाएगा अपोजिट। अगर मान लीजिए आपने ए के अपोजिट निकालना है तो बी को छोड़ के क्या मिल रहा है एन, तो ए का अपोजिट क्या हो जाएगा एन। तो इसका मतलब एन का अपोजिट हमें पता चल गया ना क्या हो गया ए, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका सेकंड क्या हो जाएगा सही। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है ना इलेवंथ क्वेश्चन क्या हमारे पास। तो इलेवंथ क्वेश्चन क्या रहा है हमारे पास, एक बड़े घन के सॉरी है ना क्या कह रहा है हमारे पास, एक बड़े घन के प्रत्येक अक्ष पर समान दूरी पर तीन कटाव लगाए गए हैं, तो कटाव के बाद कितने छोटे घन प्राप्त हुए हैं ना। तो देखिए हमारे पास था ना नंबर्स ऑफ स्मॉल क्यूब्स पूछ रहा आपसे, नंबर्स ऑफ स्मॉल क्यूब्स कितने होंगे ये पूछ रहा है। तो नंबर्स ऑफ स्मॉल क्यूब्स का फॉर्मूला होता है हमारे पास एन क्यूब है ना। तो देखिए दो तरह से क्वेश्चन फ्रेम होता है, एक तो होता है हमारे पास जब आपको एक बिग क्यूब दिया हो और उसका साइज दिया हो, जैसे मान लेते हैं लेट कर लेते हैं, जैसे कोई भी ले लीजिए, कह रहा है हमारे पास four into four into four का कह रहा है, कह रहा है एक बिग क्यूब है हमारे four into four into four का है, उसके बाद उसको कट करके स्मॉल क्यूब्स में कन्वर्ट कर दिया और स्मॉल क्यूब का साइज जो हमको दे दिया है, स्मॉल क्यूब का हमें साइज दे दिया उसने one into one into one का। तो इससे भी एन की वैल्यू निकलती है। एन की वैल्यू कैसे निकलती है, बिग बाई क्या करते हैं हम लोग स्मॉल करते हैं ना। तो बिग की कितनी दी हुई है चार, स्मॉल की दी हुई है वन, तो फोर बाई वन करेंगे तो एन की वैल्यू आ जाएगी फोर, फोर का क्यूब कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर। तो ये तो हो गया एक तरह से, अगर इस तरह से क्वेश्चन फ्रेम कराओ तो इस तरह से आप एन की वैल्यू निकाल सकते हैं, नंबर्स ऑफ स्मॉल क्यूब्स निकल आएंगे। लेकिन अभी दिया हुआ इस तरह से है ना, तो अगर कभी भी आपको ऐसे लिखा हो थ्री इक्वल डिस्टेंस है ना कट्स आर मेड है ना, अगर तीन है ना आपके कटाव लगाए गए हैं दूरी पे हमारे पास, तो एन की वैल्यू क्या निकलेगी, जितने भी कट्स लगे हैं प्लस वन कर दीजिए ना। तो कट्स कितने लगे हैं तीन, तीन प्लस वन करेंगे कितना आ जाएगा चार, चार का क्यूब कितना हो जाएगा चौंसठ, ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा सही। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्थ क्या हमारे पास। तो जो ट्वेल्थ क्वेश्चन है वो हमारा हिडन या एम्बेडेड वाला है। तो कह रहा है ये पिक्चर किस में आपकी हिडन है ना, तो ये पिक्चर क्या है ट्रायंगल है और यहाँ पे एक इसका क्या बना हुआ है एंगल अंदर की साइड बना हुआ है। तो ये देखिए है ना ये आपका ट्रायंगल तो लेकिन एंगल बाहर की साइड है, ये गलत हो जाएगा। अब ये यहाँ पे ऐसा ट्रायंगल तो आपको दिख रहा है ना, लेकिन ये सर्कल अंदर की साइड है, अंदर की साइड की वजह से होने के बाद ये जो इसका कट लग गया इस तरह से लग गया। हमें तो कट कैसा चाहिए था, इस तरह से चाहिए था ना, इस वजह से ये रॉन्ग हो गया हमारे पास। अब यहाँ पे ये दिख रहा है ये आपका ट्रायंगल है, ये कट बना हुआ है यहाँ पे, तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा सही। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तेरहवां क्वेश्चन क्या हमारे पास। तो आपने ये एक पिक्चर को क्या करना है कंप्लीट करना है ना। यहाँ क्वेश्चन मार्क क्या कह रहा है, क्वेश्चन मार्क की स्पेस पे क्या आएगा हमारे पास। तो जरा लेफ्ट में देखिए ना, ये आपकी है ना यहाँ पे एक तरह से है ना ये ऊपर इमेज बनी हुई है, सेम इसकी है ना क्या बनी हुई है वाटर इमेज बनी हुई है ना, क्या बनी हुई वाटर इमेज बनी हुई है नीचे। तो बस यहाँ पे मिरर इमेजिन करिए आप है ना। तो पहले ये ट्रायंगल है तो ट्रायंगल कहाँ आ जाएगा, इस तरह से आ जाएगा हमारे पास।
अब ये सर्कल यहाँ पे पास में है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सर्कल सा आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। और यहाँ पे फिर क्या आ जाएंगी, नीचे क्या आ जाएंगी आपकी दो लाइन आ जाएंगी। तो इस तरह से पिक्चर बनेगी। तो देखिए ट्रायंगल तो दिख रहा है लेकिन सर्कल कहाँ आ गया, नीचे। सर्कल होना चाहिए था ऊपर, फर्स्ट गलत हो जाएगा। ट्रायंगल तो हमें दिख रहा है यहाँ पे, लेकिन है ना सर्कल भी सही है हमारे पास और लाइन भी ठीक है, तो ये ऑप्शन सही है हमारे पास, है ना। तो बाकी यहाँ पे सर्कल यहाँ पे आ गया, यहाँ पे एक ही लाइन है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड की आपका सही है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास। तो ये आपका क्या मिरर इमेज का क्वेश्चन है। तो मिरर इमेज हो या वाटर इमेज हो तो दोनों का कॉन्सेप्ट क्या होता है, जो पिक्चर मिरर के पास बनी है उसको मिरर के पास बनाइए, जो चीज़ दूर बनी है उसको आप क्या बनाते जाइए, दूर, है ना। तो जरा आप देखिए सबसे पहले एक आपका बॉक्स है, ठीक है। तो इस तरह से बॉक्स है हमारे पास। तो मिरर के पास देखिए ना, तो एक दो है ना, ये दो चीज़ें दिख रही है। मिरर के आप पास चलेंगे तो ऊपर वाले दोनों क्या है, खाली है ना, इसमें कोई कलर नहीं है तो ये खाली रहेंगे। और नीचे वालों में ये वाला क्या होगा आपका कलर है हमारे पास, ठीक है, ये तो कलर है हमारे पास, और ये वाला क्या आपका खाली है। तो पहले तो लेफ्ट में इतने पार्ट में ही देख लीजिए हमारे पास जो दिखना चाहिए, ऊपर वाले दो खाली होने चाहिए, यहाँ कलर होना चाहिए, ये खाली होना चाहिए। तो ऊपर वाले दो, यहाँ तो पहली बात लाइन ही नहीं है, यहाँ लाइन होनी चाहिए, तो ये वैसे ही क्या हो चुका है आपका, पहला वाला तो वैसे ही गलत हो गया हमारे पास। ये वाला देखते हैं हमारे पास यहाँ पे है ना, इस तरह से ये ऊपर वाले दोनों खाली होने चाहिए ना, तो ये गलत हो गया हमारे पास। ये दोनों खाली होने चाहिए, गलत हो गया, ये दोनों खाली यहाँ पे गलत है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ ही बच रहा है, क्या होगा सही है ना। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास। तो ये मिसिंग नंबर का क्वेश्चन है, यहाँ क्वेश्चन मार्क की जगह आपने बताना क्या आएगा। तो यहाँ क्वेश्चन मार्क रखिए। तो पहले तो आपने सेवन थ्री और टू से आपने कितना बनाना है, फोर्टी नाइन, फिर सिक्स फाइव वन से वही लॉजिक से छत्तीस बनना चाहिए, वही सेम हम इसमें लगाएंगे। तो ज़रा देखिए ना आपका है ना क्या दिख रहा है, ये सात का स्क्वायर दिख रहा है, तो ये तीन और दो हैं, तो ज़रा देखिए सात यहाँ इक्कीस, इक्कीस दूनी आपका हो गया बयालीस। अच्छा देखिए यहाँ सात गुणे तीन गुणे दो कितना हो गया आपका बयालीस हो गया हमारे पास। सात यहाँ इक्कीस, इक्कीस और दो कितना हो गया बयालीस, हमें चाहिए उनचास, तो ये इसमें और कितना ऐड करेंगे प्लस सेवन, और ये प्लस सेवन कौन सा आपका, ये पहले जो लेफ्ट में नंबर लिखा हुआ है ये एज it is यहाँ पे क्या हो रहा है आपका ऐड हो रहा है ना। अब यही लॉजिक देखते हैं, पहले इन तीनों नंबर्स का मैंने करा मल्टीप्लाई, उसी में ये नंबर ऐड कर दिया, तो यही लग रहा है। देखिए six into five into one करके देखते हैं ना, तो छः पंजे तीस, तीस गुणे एक तो तीस ही रहेगा, और इसमें ऐड करना ये वाला नंबर, तो तीस प्लस छः कितना हो जाएगा छत्तीस, तो ये है ना वेरीफाई हो गया हमारे पास। तो इसका मतलब three into seven into four करेंगे, इक्कीस गुणे चार कितना आएगा हमारे पास चौरासी, चौरासी में ऐड कितना करना है तीन, तो चौरासी और तीन कितना हो जाएंगे सत्तासी, एट्टी सेवन आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है। तो है ना सोलवा क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास, इन वर्ड्स को आपने कैसे लगाना है, डिक्शनरी के अकॉर्डिंग लगाना है ना। तो सारे वर्ड्स के फर्स्ट लेटर देखें तो सारे वर्ड का फर्स्ट लेटर are से स्टार्ट हो रहा है। अब ये ए आई, यहाँ पे ए आई, यहाँ पे आई है, यहाँ ई है, ओ है, तो इसका मतलब सबसे पहले अरेंज होंगे ए वाले। तो पहले तो अरेंज करने हमने वन और टू वाले। अब इनमें भी कौन पहले होगा, तो पहले देखिए आप ये थर्ड से पता चलेगा, यहाँ आई है, यहाँ पे एन है, तो पहले कौन आता है आई, तो पहले वन आएगा फिर टू आएगा ना। अब देखते हैं पहले ऑप्शंस को एलिमिनेट करते हैं, तो आंसर इतना पता है, पहले वन होगा फिर टू होगा, तो वन टू है ना, ये तो टू वन हो गया, वन टू ये टू वन हो गया, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर फर्स्ट या थर्ड सही होगा। तो इसमें थर्ड पे यहाँ पे फोर आ रहा है, यहाँ पे कितना आ रहा है थ्री, तो इसी से क्लियर आ जाएगा ना। फोर और थर्ड को ही कंपेरिजन करिए, इनमें कौन आएगा पहले देखिए, यहाँ आर है, यहाँ आर है, यहाँ आई है, यहाँ पे क्या ई है। तो पहले कौन आता है, ई आता है ना, फिर आई आता है। तो इसका मतलब पहले क्या आएगा फोर, फिर क्या आएगा आपका थ्री आएगा। तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या हो जाएगा हमारे पास सही। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास। तो ये वेन डायग्राम का क्वेश्चन है, देखते हैं ना क्या है हमारे पास सत्रहवां क्वेश्चन। तो लिखा हुआ कप लिखा हुआ, प्लेट लिखा हुआ, बर्तन लिखे हुए हैं। तो जो कप और प्लेट होते हैं ये दोनों ही क्या आपके बर्तन है ना, तो ये बर्तन के अंदर होंगे, ये कप है, ये प्लेट और ये पूरा बर्तन। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या हो जाएगा सही। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारे पास। तो ये पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन है हमारे पास। तो है ना जो सर्कल रिप्रेजेंट कर रहा है ये लड़कों को कर रहा है हमारे पास, ये जो आया था ये रिप्रेजेंट कर रहा है छात्र को, है ना, और ये ट्रायंगल त्रिभुज रिप्रेजेंट कर रहा है युवाओं को, और ये वाला एक और आयत दिया हुआ ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, जो लंबे है ना। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, इन द गिवन है ना figure how many boys are, कह रहा है ऐसे कितने लड़के हैं जो लंबे तथा युवा दोनों हैं। तो पहले तो लड़के चाहिए, लड़कों का मतलब सर्कल चाहिए, और सर्कल किस किस में कॉमन होना चाहिए, लंबे और युवा दोनों में। तो लंबे वाले कौन से हमारे पास, ये ट्रायंगल में भी होना चाहिए, और हमारे पास युवा वाले को युवा भी होने चाहिए, और लंबे वाले कौन से, ये आयत, इन दोनों में है ना। तो इन दोनों में यही नंबर क्या आ रहे हैं, दो कॉमन आ रहे हैं। ये जो सर्कल होना चाहिए इस वाले दोनों आयत को में टच करें वो नंबर हमें चाहिए ना। तो एक दो और ये है ना, ये दोनों आयत और ये सर्कल, इनमें तीनों में हमारे पास कॉमन क्या आ रहा है, पंद्रह और चौदह आ रहा है। तो पंद्रह प्लस चौदह मिलके कितना हो जाएगा आपका उनतीस। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा सेकंड। देखते हैं ना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारे पास। तो ये आपका सिलॉक्स का क्वेश्चन है। सबसे पहले हम देखते हैं स्टेटमेंट का डायग्राम, क्या स्टेटमेंट का क्या कह रही है हमारे पास, कह रहा है some R are F. Then उसके बाद हमारे पास सेकंड क्या कह रहा है, ऑल एफ आर वी है ना, सारा एफ किसके अंदर है, वी के अंदर है। तो पहला जो आपका निष्कर्ष पूछ रहा है, कह रहा है सम वी आर आर. तो वी और आर के बीच में देखिए, अगर मैंने कहा डेफिनेट चेक करना है, जो चीज़ पूछ रही है वो हमें अपने मेन डायग्राम में दिखनी चाहिए। तो वी और आर के बीच में सम दिख रहा है, तो देखिए वी और आर को देखिए ना, सिर्फ वी और आर को फोकस करिए, यहाँ सम दिख रहा है, तो फर्स्ट क्या हो जाएगा सही। सेकंड क्या कह रहा है, सम वी आर एफ है ना, तो वी और एफ के बीच में सम आ रहा है। तो एक मैंने कई बार बताया, जब भी ऑल होता है तो सम क्या होता है हमारे पास सही होता है, सम क्या होता है सही। इसका मतलब अगर कह रहे हैं अगर डायग्राम में ऑल ए आर बी बना है तो बी से ए जाओ या ए से बी जाओ, अगर आपसे पूछ रहा है सम ए आर बी या आपसे पूछ रहा है सम बी आर ए है ना, तो ये दोनों ही क्या होते हैं आपके सही होते हैं। जब ऑल बना होता है तो सम क्या होता है सही होता है। तो वही बात है, वी से एफ जाओ या एफ से वी जाओ तो सम क्या होता है सही होता है। तो आंसर क्या आएंगे, बोथ वन एंड टू सही है, ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा सही। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या कह रहा है हमारे पास है ना, ट्वेंटी क्वेश्चन, बीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, फिर से सिलॉक्स का, तो पहले डायग्राम में बनाते हैं, क्या कह रहा है all Y are R. Then second क्या कह रहा है सम वाई आर डब्ल्यू है ना, तो अब कह रहा है सम वाई आर डब्ल्यू करना है, तो आप डब्ल्यू ऐसे ना बना दीजिए, ये आपका रहेगा रॉन्ग डायग्राम, ये आपका पॉसिबिलिटी का डायग्राम रहेगा। आपने अगर डब्ल्यू बनाना है वाई के साथ सम में तो इस तरह से पूरा डब्ल्यू आप लीजिए, ठीक है, ये आपका करेक्ट है, इसके अकॉर्डिंग आंसर आपने देना है।
तो अब पहले तीन कंक्लूजन है, पहले कह रहा है ऑल आर आर डब्ल्यू, तो सारा आर देखिए आपको डब्ल्यू के अंदर दिख रहा है, तो आर पूरा डब्ल्यू के साथ सम में है ना, तो ऑल तो गलत हो जाएगा हमारे पास। फिर कह रहा है सम डब्ल्यू आर वाई है ना, तो डब्ल्यू और वाई में देखिए सम दिख रहा है आपका, डब्ल्यू ये वाई इधर, तो सम दिख रहा है, तो सेकंड वाला क्या हो जाएगा सही। थर्ड क्या कह रहा है सम आर आर वाई है ना, तो आर और वाई में देखिए सम दिख रहा है, तो अभी मैंने प्रीवियस बताया आर और वाई में ऑल दिख रहा है, अगर ऑल दिख रहा है तो सम तो वैसे ही क्या होता है आपका डेफिनेट सही होता है, तो सम हो जाएगा सही। तो आंसर क्या आ रहा है सेकंड और थर्ड सही है हमारे पास, तो सेकंड और थर्ड किस में दिख रहे हैं हमारे पास, ये दिख रहा है सेकंड और थर्ड, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा आपका सही। देखते हैं ना इक्कीसवां क्वेश्चन क्या था हमारे पास, तो इक्कीसवां था आपका ब्लड रिलेशन से, तो क्या कह रहा है हमारे पास A is the brother of P है ना, तो एक ही जनरेशन में है ना, लेकिन ए ब्रदर है तो ए के ऊपर लगा देते हैं प्लस। आगे कह रहा है P is the mother of Q है ना, तो पी मदर है तो पी ऊपर आएगी, किसकी है क्यू की मदर है, तो पी के ऊपर क्या लगा देते हैं माइनस। आगे कह रहा है Q is the son of F है ना, क्यू लड़का है भाई किसका एफ का, तो क्यू ऑलरेडी है ना चाइल्ड है पी का, तो इसका मतलब क्यू लड़का है, तो ये दोनों क्यू है ना पी और एफ क्या होंगे हस्बैंड वाइफ होंगे, तभी क्यू क्या कह रहा है सन है, तो क्यू के ऊपर क्या आ जाएगा प्लस। भाई क्यू कह रहा है पी का भी है ना चाइल्ड है और एफ का भी, तो इसका मतलब पी और एफ आपस में क्या होंगे हस्बैंड वाइफ होंगे। तो आगे क्वेश्चन कह रहा है how F is related to A, तो एफ का संबंध ए से बताना है, तो मैंने कई बार बताया पीछे वाले पर्सन पे खड़े हो जाइए, आप ए पे खड़े हो जाइए और आपने एफ पे जाना है, तो ए से एफ पे जाइए, पहले आप ए से पी जा रहे हैं तो वो उसकी क्या लग रही है पी जो है ए की बहन लग रही है और बहन का हस्बैंड है ना, तो आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास ब्रदर इन लॉ आ जाएगा। कहने का मतलब बहन का हस्बैंड कौन होता है जीजा, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा फर्स्ट क्या हो जाएगा सही। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 22 क्या है, ये तो पॉइंटिंग वाला क्वेश्चन है। तो पॉइंटिंग वाले में मैंने कई बार बताया दो पर्सन होते हैं, एक तो पर्सन है ना पॉइंटिंग टुवर्ड्स ए मैन, एक तो पॉइंट करा जा रहा है मैन की तरफ, तो हमें उससे मतलब नहीं होता है, हमें मतलब होता है जो कह रहा है, तो कह कौन रहा है राजू, तो हमने क्वेश्चन को स्टार्ट करना है राजू से। अब सबसे पहले फर्स्ट रिलेशन किससे बनाएंगे राजू से, तो इस टाइप को करने के लिए कॉन्सेप्ट क्या होता है, देखिए इसमें आपको पहले इन्वर्टेड कॉमा वाले में एक वर्ड कीवर्ड मिलेगा माई है ना, तो पहले माई के राइट साइड जितने भी रिलेशंस होंगे आपको वो सारे पहले क्या करने हैं कंप्लीट करने हैं, पहले माई के राइट साइड करने हैं, अगर राइट साइड सारे कंप्लीट हो जाएंगे फिर कहाँ चलना है आपने माई के लेफ्ट साइड चलना है, ठीक है, पहले आपने राइट वाले करने हैं फिर लेफ्ट वाले करने हैं ना। तो पहले देखिए ना पहला जो भी रिलेशन बनेगा एक तो राजू से बनेगा जो कह रहा होता है उसी से बनता है, तो पहले यहाँ पे देखिए कीवर्ड क्या दिख रहा है, यहाँ पे कहीं माई दिख रहा है तो ये दिख रहा है माई है ना, तो पहले माई के मैंने बताया राइट साइड चलिए। सबसे पहले क्या लिखा हुआ है डॉटर, तो राजू की क्या बनानी है आपने लड़की बनानी है, तो डॉटर कहाँ रहती है एक जनरेशन नीचे डॉटर है, तो मैं यूज़ कर लेता हूँ सर्कल है ना। तो अब स्टार्ट तो राजू से करा था, अब राजू से हट गए, अगला रिलेशन इससे बनेगा आपका ना, इस पर्सन से बनेगा। अब डॉटर के बाद क्या लिखा हुआ है आपका फादर लिखा हुआ है, तो इसका क्या बनाना है फादर, तो इसका फादर कौन हो जाएगा फिर से राजू ही हो जाएगा, एक जनरेशन ऊपर जाएंगे तो अब इससे हटके फिर से हम राजू पे आ गए हैं। उसके बाद क्या लिखा हुआ है सन, तो इसका क्या बनाना है लड़का, तो ये तो इसकी लड़की है तो सन के लिए क्या यूज़ करेंगे हम लोग बॉक्स है ना। तो अब राजू से हटके फिर हम इसके सन पे इस वाले पर्सन पे आ गए हैं।
अगला रिलेशन इससे बनेगा, लेकिन माई की अब राइट साइड सब खत्म हो गया ना, अगर राइट साइड सब खत्म हो जाएगा तो मैंने कहा एकदम उसकी कहाँ चलिए लेफ्ट, तो लेफ्ट में तो कुछ लिखा ही नहीं है, इसका मतलब हम रुके कहाँ हुए हैं, यहाँ पे रुके हुए हैं ना। तो जहाँ पे आप आके रुकोगे वहीं पे जिसकी तरफ पॉइंट हो रहा है, किसकी तरफ पॉइंट हो रहा है, मैन की तरफ, तो यहाँ पे रख दीजिए मैन को। तो राजू यहाँ पे है, मैन इधर है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, how is the Raju related to man, तो राजू का संबंध किससे बताना, मैन से। मैंने कई बार बताया, पीछे वाले पे खड़े हो जाइए, मैन पे खड़े हो जाइए और जाना राजू पे, तो एक जनरेशन ऊपर जा रहे हैं और ये मेल है तो इसका मतलब वो क्या लग रहा है उसका फादर, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका थर्ड। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास। तो ट्वेंटी थर्ड में क्या कह रहा है, ए बाई आपको बी दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, तीन अनुपात दो दिया हुआ है हमारे पास। तो आपसे कह रहा है three A plus four B upon five A minus B का, है ना, आपने क्या बताना है इसका, है ना, सॉल्व करके क्या रेशियो बनेगा हमारे पास। तो देखिए हमें तो पता है ए बाई बी पता है ना, तो दोनों साइड है ना वन बाई बी का क्या कर दीजिए मल्टीप्लाई, वन बाई बी का क्या कर दीजिए मल्टीप्लाई। तो अगर वन बाई बी का करेंगे तो पहले इसमें होगा तो ये कितना हो जाएगा three A by B minus है ना फोर सॉरी प्लस, अब ये बी को करेंगे तो बी बी तो कैंसिल हो जाएगा, अपॉन में जाए क्या जाएगा, यहाँ आ जाएगा five A by B plus यहाँ पे है ना बी तो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस वन, है ना, बी से बी कट जाएगा हमारे पास। तो अब देखिए ए बाई बी की वैल्यू कितनी लिखी हुई है थ्री बाई टू, तो three into three by two plus four, और यहाँ पे कितना आएगा five into A by B की वैल्यू कितनी दी हुई है थ्री बाई टू दी हुई है आपको, माइनस कितना आ जाएगा वन, है ना। तो यहाँ पे थ्री इंटू थ्री कितना हो जाएगा nine by two plus four, और यहाँ पे फाइव इंटू थ्री कितना हो जाएगा fifteen by two minus one. तो अब एलसीएम ले लीजिए, है ना, तो नौ और ये ऊपर जाएगा कितना हो जाएगा आठ अपॉन दो, और ये ऊपर जाएगा तो पंद्रह माइनस दो अपॉन में दो। तो अब देखिए अगर सॉल्व करते हैं तो कितना आएगा नौ और आठ कितना हो जाएगा सत्रह बटे दो बटे कितना आएगा पंद्रह में दो जाएगा तेरह बटे दो, तो ये ऊपर चला जाएगा, ये यहाँ पे, ये ऊपर चला जाएगा, यहाँ पे चला जाएगा, तो कितना आएगा सत्रह गुणे दो बटे में कितना होएगा दो गुणे तेरह, है ना। तो वही है दो दो कैंसिल हो जाएगा, तो अनुपात कितना आ जाएगा सत्रह बटे तेरह, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका फर्स्ट, है ना। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है ना ट्वेंटी फोर्थ क्या हमारे पास। तो कह रहा है ए और बी अकेले एक कार्य को क्रमशः चालीस और साठ दिन में पूरा करते हैं, दोनों एक साथ कार्य आरंभ करते हैं और बी पंद्रह दिन बाद कार्य को छोड़ के चला जाता है, तो तथा शेष कार्य ए अकेला पूरा करता है, तो पूरा कार्य कितने दिन में कंप्लीट होगा ये बताना है, ठीक है। तो देखिए ए कर रहा है किसी कार्य को चालीस दिन में और बी कर रहा है कितने दिन में साठ दिन में, तो दोनों का एलसीएम आपको कैसे निकालते हैं भाई, इन दोनों का अगर एलसीएम निकालना है तो इन दोनों में बड़ी वैल्यू क्या है साठ है, तो इसके मल्टीपल लीजिए ना, सात का दो गुना कितना हो जाएगा एक सौ बीस, तो एक सौ बीस चालीस से भी कट जाएगा, तो इसका मतलब इनका एलसीएम कितना आ जाएगा एक सौ बीस। अब अगर आप देखिए है ना, तो चालीस का अगर आप एक सौ बीस से डिवाइड करेंगे कितना आएगा तीन, और ये कितना आएगा दो, है ना। तो इनकी है ना एफिशिएंसी कितनी आ गई है थ्री और टू आ गई है। तो पहले ए और बी ने दोनों ने कार्य स्टार्ट करा है, और इन दोनों ने पहले कार्य कितने दिन करा है, बी तो पंद्रह दिन बाद छोड़ के गया ना, तो इसका मतलब ए और बी ने दोनों ने लगातार पाँच पंद्रह दिन तो काम करा ही है ना, उसके बाद बी छोड़ के चला गया। तो पहले इन दोनों ने मिलकर पंद्रह दिन काम करा, तो पंद्रह दिन काम करने कितना कर लिया उन्होंने, तो देखिए दोनों ने है ना, दोनों मिलके है ना एक दिन में कितना काम करते हैं, पाँच है ना, तो ए प्लस बी की एफिशिएंसी कितनी होगी, दोनों की मिला के पाँच होगी, तो पाँच गुणे पंद्रह करेंगे तो पचहत्तर कार्य तो उन्होंने पंद्रह दिन में ही कर लिया। टोटल कितना कार्य था हमारे पास, एक सौ बीस था, तो एक सौ बीस में पचहत्तर कार्य तो कर लिया, बचा कितना हमारे पास, जीरो में जाएगा पाँच, बचा ग्यारह, तो कितना आ गया पैंतालीस कार्य और करना है। लेकिन अब बी तो चला गया, अब करना है ये सारा पैंतालीस कार्य किसने, ए नहीं करना है, तो ए की एफिशिएंसी कितनी है, तीन है, तो पैंतालीस कार्य है ना ए कितने दिन में करेगा हमारे पास, ये करेगा पंद्रह दिन में। तो पहले ये पिछहत्तर कार्य करने को लगे थे पंद्रह दिन, और ये पैंतालीस कार्य करने को फिर से लगे पंद्रह दिन, तो टोटल कितने दिन लगे आपके तीस। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा सही। उसने कहा था पूरे कार्य को एक सौ बीस को कंप्लीट करने के लिए कितने दिन लगेंगे ना, तो पहले एक सौ बीस में पचहत्तर कार्य करने को कितने दिन लगे थे, पंद्रह दिन लगे थे। बाकी जो पैंतालीस कार्य रह गया था उसको ए ने कंप्लीट करा था, ए को फिर से पंद्रह लगे थे, तो टोटल कितना आ जाएगा आपका तीस। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ऑड वन आउट वाला, हमारे पास पिक्चर बेस है ना, तो ये चार ऑप्शंस में बताने कौन सी पिक्चर ऑड वन आउट है। तो देखिए यहाँ पे देखिए हमारे पास ये ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल है, लेकिन ये क्या आ गया आयत, तो यही आपका क्या है ऑड वन आउट है ना। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारे पास, तो ये भी ऑड वन आउट है, इसमें आपने क्या बताना है चार में से ऑड वन आउट क्या है। तो देखिए ये आयत है ना, ये वर्ग है, वर्ग के अंदर वर्ग है, त्रिभुज के अंदर त्रिभुज है, ये पिक्चर के अंदर सेम एज it is ये पिक्चर है, लेकिन इस पिक्चर के अंदर क्या आ गया, ये आपका वर्ग आ गया ना, तो ये आपका वर्ग है ना ऑड वन आउट है, फोर्थ ऑप्शन। अगला देखते हैं, इसमें भी आपने ऑड वन आउट बताना है। तो देखिए इस पिक्चर के अंदर दो एरो हैं, एक बाहर है, दो अंदर हैं है ना, दो अंदर है एक बाहर है, दो अंदर है एक बाहर है, दो अंदर है एक बाहर है, एक अंदर है दो बाहर हो गए ना, तो यही आपका क्या हो जाएगा fourth option odd one out है ना। तो ये आपका सीरीज का अगला क्वेश्चन है। देखते हैं ना, पाँच है, ग्यारह है हमारे पास, छः है, बारह है, सात है और कितनी है तेरह, तो आगे क्वेश्चन मार्क है। तो जरा आप देखिए अल्टरनेट देखिए पाँच छः सात, तो आगे कितना आ जाएगा आठ। सिंपल क्वेश्चन था ये हमारे पास है ना, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा सेकंड। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन्थ क्या हमारे पास, ये फिर से सीरीज का है, लिखा हुआ है चार पाँच नौ चौदह तेईस और आगे क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन मार्क है ना। तो देखिए चार और पाँच कितना हो जाएंगे, देखो कोशिश करिए चार को अगर आपने पाँच बनाना है तो चार गुणे एक प्लस पाँच हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। अगर पाँच को नौ बनाना है तो देखिए पाँच गुणे दो दस हो जाएगा, माइनस एक कर देंगे। अगर आप देखिए यहाँ पे गुणा एक हो रहा है, यहाँ दो हो रहा है, तो यहाँ तीन करेंगे तो नौ तिहाई कितना हो जाएगा सत्ताईस। अब सत्ताईस में इतना घटाएंगे तो ये तो लॉजिक हो गया आपका रॉन्ग, ठीक है। तो और लॉजिक क्या बनना है, देखिए अगर इन दोनों नंबर्स को चार प्लस पाँच को ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा नौ, है ना। अगर हम पाँच प्लस नौ को ऐड कर देंगे कितना आ जाएगा चौदह, नौ प्लस चौदह को ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा तेईस। तो इसका मतलब चौदह प्लस तेईस को आपने ऐड करना है तो कितना आ जाएगा चार और तीन सात, सात और ये सैंतीस, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा सेकंड इसका सही हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है।
तो ये सीरीज वाला क्वेश्चन है, लेकिन अब की बार इमेज बेस है हमारे पास, तो आपने बताना। तो पहले एक सर्कल पकड़ लिए, देखिए सर्कल ये कॉर्नर पे था, ये फिर आपका इस वाले कॉर्नर पे आ गया, फिर आपका यहाँ पे आ गया है ना, इस साइड आ गया हमारे पास, फिर यहाँ पे आ गया। तो इसका मतलब ये इस तरह से चल रहा है क्लॉकवाइज, तो इसके बाद यहाँ से किधर जाएगा इस साइड, तो आंसर में एक सर्कल यहाँ पे दिखना चाहिए, तो इसी से एलिमिनेट कर लीजिए। ये तो यहाँ दिख रहा है, ये बिल्कुल गलत हो जाएगा, ये भी सही हो सकता है, ये गलत हो जाएगा। तो या तो है ना फर्स्ट ऑप्शन सही होगा या तो आपका थर्ड होगा। अब एरो को देखिए है ना, एरो को अगर हम देखते हैं तो सबसे पहले एरो यहाँ पे कॉर्नर में था, कॉर्नर से ये यहाँ पे चला गया साइड में, ये फिर कॉर्नर में आ गया, फिर साइड में, तो यहीं पे घूमता जा रहा है ना। तो अब इसका मतलब ये फिर कहाँ आएगा, इस कॉर्नर पे आएगा और नीचे की साइड देख रहा होगा, तो ऑप्शन नंबर थोड़ी है ना, ये फोर तो गलत ही था हमारे पास, थर्ड क्या हो जाएगा आपका सही। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास। तो थर्टी वन क्वेश्चन हमारे पास क्या है, इसमें आपको फिर से है ना ये क्वेश्चन मार्क सीरीज बेस है, लेकिन इमेज बेस है हमारे पास। तो पहले एक थे, दो हो गए, तीन हो गए, चार हो गए, तो आगे इतना तो पता है पाँच होने चाहिए, तो ये तो तीन ही है, यहाँ पे तीन है, यहाँ पे कितने तीन दो पाँच, ये सही हो सकता है, यहाँ पे भी तीन और दो पाँच, या तो थर्ड सही होगा, ये दोनों तो गलत हैं, या तो फोर्थ सही होगा। अब सही कौन सा होगा देखिए ना, तो पहले ये जो बिंदु थी है ना, ये आपकी कॉर्नर पे थी, ये फिर आपकी साइड पे आ गई, ये कॉर्नर पे आ गई, साइड पे आ गई, तो इसका मतलब अब ये कहाँ जाएंगी आपकी, ये इस कॉर्नर पे होनी चाहिए ना, तो इस कॉर्नर पे होने का मतलब ये यहाँ दिख रही फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सही। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है ना हमारे पास, बत्तीसवां क्वेश्चन क्या है हमारे पास। तो ये फिर से क्वेश्चन मार्क वाला क्वेश्चन है हमारे पास है ना, तो ये लेकिन इमेज बेस है, आपको बताना है इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। तो जरा आप देखिए कंपैरिजन करिए, देखिए टी पी आर एफ यहाँ दिख रहे हैं, यहाँ पे भी आर एफ टी पी दिख रहे हैं, तो ये दोनों में सेम आ रहे हैं। तो क्या हो गया हमारे पास, देखिए यहाँ टी था लेकिन यहाँ आर आ गया, तो ये जो डायगोनल थे ये एक दूसरे को इंटरचेंज कर दिए यहाँ पे, और यहाँ पे एफ और है ना पी आपस में इंटरचेंज होंगे, यहाँ एफ था तो यहाँ पे पी आ गया, यहाँ पी था तो यहाँ एफ चला गया। ठीक है, अब लेकिन यहाँ पे तो एकदम ही चेंज हो गए हैं, लेकिन अगर इन दोनों को कंपेरिजन करते हैं तो देखिए है ना डायगोनल अगर हम देखें तो एस की जगह यू आ गया, यू की जगह एस चला गया। अब इनको देखिए है ना क्यू की जगह जी आ गया, जी की जगह क्यू आ गया, तो ठीक है, मतलब कि दो दो का चल रहा है ना, ये दोनों समझ में आ गया, इन दोनों का समझ में आ गया, लेकिन आगे आएगा क्या ये तो पता चले। तो ये किससे पता चलेगा, देखिए चेंजमेंट कहाँ आई हुई है, यहाँ से ये हुआ है ना। तो देखिए अट्ठारह से कितना हो गया आपका उन्नीस हो गया है ना, फिर छः से कितना हो गया सात हो गया, तो इसका मतलब इक्कीस से यहाँ पे कितना आएगा आपका बाईस आएगा। बाईस का मतलब क्या होता है वी, और इसी से देख लीजिए ना कोई ऑप्शन एलिमिनेट हो रहा है तो बस एक ही दिख रहा है, यहाँ पे वी आ रहा है, ऑप्शन नंबर सेकंड क्या हो जाएगा आपका सही। आई होप आपको ये समझ में आया होगा, नहीं तो एक बार पॉज करके फिर से रिवाइंड करके देख सकते हैं। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारे पास, तैंतीसवां क्या है हमारे पास। तो ये आपका ना कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन हमारे पास कह रहे हैं इन ए सर्टन कोड है ना, फेयर का ये लिखा हुआ है तो आपका चौंतीस लिखा हुआ है, तो इसमें सेम वही है ना एफ ए आई आर है ना, इनकी प्लेस वैल्यू को देखते हैं ना, इससे लॉजिक लगा के चौंतीस बन रहा है। तो एफ की होती है छः, ए की होती है वन, आई की होती है नाइन, आर की होती है अट्ठारह, तो नौ और एक दस, दस और अट्ठारह अट्ठाईस, अट्ठाईस और छः चौंतीस। तो बस प्लेस वैल्यू को एज इट इज़ आपने ऐड करना है। तो आपने बताना है किसके, एफ आई आर ई का बताना है। तो एफ की होती है छः, और ई की कितनी होती है पाँच, है ना। तो देखा है ना हमारे पास कितना हो जाएगा नौ और छः पंद्रह, पंद्रह और पाँच बीस, बीस और अट्ठारह कितना हो जाएगा अड़तीस। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा आपका फर्स्ट क्या हो जाएगा इसका सही। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास चौंतीसवां क्वेश्चन क्या है। तो इन ए सर्टेन कोड इसको लिखा हुआ है ये, तो इसको किस में लिखेंगे ये बताना। तो पहले इसकी प्लेस वैल्यू लिख लीजिए, एफ की छः होती है, आर की अट्ठारह, आई की नौ, एन की चौदह, जी की सात और ई की पाँच। इसको लिख लेते हैं इसके नीचे ना, इसको कोड करा हुआ है इसमें तो इसको लिख लेते हैं नीचे। एच की एट है, टी की बीस है, के की ग्यारह है हमारे पास, है ना, आर की अट्ठारह है, के की ग्यारह, आई की नौ है हमारे पास। तो पहले देखिए आमने सामने क्या लॉजिक कुछ लग रहा है हमारे पास। तो देखिए छः को आठ बनाना है प्लस दो हो रहा है, अट्ठारह को बीस बनाना है प्लस दो हो रहा है, नौ को ग्यारह बनाना है तो प्लस कितना हो रहा है दो हो रहा है, इसको बनाना है तो चौदह को अट्ठारह प्लस चार करना है, प्लस चार करना है, प्लस चार करना है। तो इसका मतलब पहले तीन में हमारे पास कितना हो रहा है प्लस दो हो रहा है, और लास्ट वाले जो तीन है हमारे पास इसमें कितना हो रहा है प्लस चार हो रहा है ना। तो किस में लगाना है पहले देखिए ना, W R I G S T है ना, इसमें लगाना है हमारे पास। तो देखिए डब्ल्यू की कितनी होती है तेईस, तेईस में कितना ऐड करना है पहले तो दो करना है ना, तेईस और दो कितने हो जाएंगे आपके पच्चीस। आंसर स्टार्ट किससे होगा वाई से, तो बस एक ही ऑप्शन दिख रहा है वाई से, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा थर्ड सही हो जाएगा। देखते हैं लास्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, पैंतीसवां question, in a certain code language है ना, इसको कोड करा हुआ है इसमें, तो वही बताना इसमें किसको करना हमने हमारे पास, ठीक है। तो जरा एक बार देखिए ना, एम की प्लेस वैल्यू कितनी होती है आपकी तेरह है ना, ए की होती है वन, आर की होती है अठारह, आई की होती है नौ, हमारे पास जी की होती है सात, ओ की होती है आपकी पंद्रह है ना। उसके बाद अगर देखें एल की बारह और डी की कितनी होती है चार, इसको कोड करा हुआ है यहाँ पे पाँच तेरह आठ, सॉरी पी की होगी हमारे पास सोलह है ना, एच की होगी एट है ना, जे की होगी दस, एस की होगी उन्नीस, बी की होगी दो, एन की होगी आपकी फोर्टीन है ना। तो ज़रा देखिए ना, तेरह को पाँच बनाना है तो माइनस कितना करना पड़ेगा आपको आठ, इसमें करना पड़ेगा प्लस बारह, इसमें कितना करना पड़ेगा माइनस दो, इसमें करना पड़ेगा माइनस वन, इसमें करना पड़ेगा प्लस तीन, तो इसमें करना पड़ेगा प्लस चार। अब जैसे आप कर रहे हैं आप देख पा रहे हैं लॉजिक तो कुछ बन नहीं रहा, इसका मतलब ये पैटर्न इसमें नहीं लग रहा। अब इसमें पैटर्न लगेगा कुछ और, ठीक है। तो पैटर्न कैसे चेक करते हैं देखिए ना, आप फर्स्ट नंबर पिक करिए, या तो इसमें कुछ प्लस होगा या तो माइनस होगा। अगर सबसे पहले प्लस देखिए, अगर आप तेरह में कुछ जोड़ते हैं तो तेरह के बाद वाली वैल्यू दिखेंगी ना, तो तेरह के बाद देखिए कहीं चौदह दिख रहा है तो चौदह यहाँ दिख रहा है, तो फर्स्ट का अगर आप लास्ट में देखते हैं ना तो तेरह से चौदह हो रहा है, तो लास्ट का किस में जाएगा फर्स्ट में जाएगा, तो चार से कितना हो गया पाँच हो गया, तो इसका मतलब प्लस वन हो रहा है। अब यही है ना, एक से कितना हो गया हमारे पास दो हो गया, बारह से कितना हो गया आपका तेरह हो गया, अट्ठारह से उन्नीस हो गया, पंद्रह का सोलह हो गया हमारे पास, फिर उसके बाद है ना नौ का दस, सात का आठ, इसका मतलब पैटर्न चल रहा है ये क्रॉस वाला, और लॉजिक कितने का आया प्लस वन का, तो इसका मतलब हमारे पास लगाना किसमें आपने इसमें लगाना है ना, S T A G W double O D है ना। तो अब जो सबसे लास्ट में था वो सबसे पहले आएगा ना, तो डी सबसे लास्ट में था, चार प्लस एक करेंगे तब जाके यहाँ पे कितना आएगा पाँच, पाँच का मतलब आंसर स्टार्ट किससे होगा ई से, तो ई से दो ऑप्शन आ रहे हैं, ये तो ये भी गलत होगा, ये भी गलत होगा। अब इसमें देखें यहाँ पी है, यहाँ पे क्यू है, तो इसका मतलब यहाँ पे ओ की पंद्रह, पंद्रह में एक जोड़ेंगे कितना आएगा हमारे पास सोलह आएगा। सोलह का मतलब क्या होता है पी, तो ई और पी वाला सही होगा। ऑप्शन नंबर फोर्थ क्या हो जाएगा सही। आई होप आपको ये सोल्यूशन समझ में आया होगा। तो आपके जो भी फ्रेंड्स हैं ना delhi police की तैयारी कर रहे हैं या SSC की तैयारी कर रहे हैं, तो उनको ये वीडियो शेयर करें ताकि उनको भी बेनिफिट मिले। Thank you so much.